नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो दोस्तों, हमने शुरू किया था Second Grade अध्यापक भर्ती परीक्षा का पेपर फर्स्ट, और पेपर फर्स्ट में हम सबसे पहले जो हमारा राजस्थान का जीके था उसको पढ़ रहे थे, क्योंकि सिलेबस में यही सबसे पहले दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ सिलेबस को देख लेते हैं पहले। यहाँ तक देखिएगा लाइव स्टॉक यानी जो हमारे पशुधन है, पशु संसाधन है, वहाँ तक अपने पढ़ चुके थे। डेयरी डेवलपमेंट को अभी अपने नहीं करेंगे, उससे पहले एक छोटा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है पॉपुलेशन वाला, ग्रोथ, लिटरेसी, सेक्स रेशो, ये सारी चीज़ें अपने आज डिस्कस करने वाले हैं। एक छोटा सा वीडियो है जिसके अंदर ये सारी चीज़ें पूरी हो जाएंगी। दोस्तों कुछ दिनों से आपकी क्लासेज नहीं हो पाई थी, आगे से कोशिश रहेगी कि क्लासेज आपकी बिल्कुल रेगुलर रहे और जल्दी से जल्दी अपने कोर्स को पूरा कर लें दोस्तों। तो आप इसी तरह से हमारे साथ में बने रहिएगा और कहीं पर जाने की आपको आवश्यकता नहीं है। बिल्कुल पूरा सिलेबस हम आपको यहाँ पर करवाने वाले हैं और बड़ी जल्दी हम इस सिलेबस को पूरा कर लेंगे दोस्तों। तो आइएगा बात करते हैं राजस्थान की जनगणना के विषय में। सबसे पहले कुछ एक ज़रूरी फैक्ट जान लेते हैं और फिर हम उन्हीं ज़रूरी आंकड़ों पे फोकस रखेंगे जो आप याद कर सकते हैं और परीक्षा में पूछे जाते हैं। क्योंकि दोस्तों डाटा तो बहुत सारे हैं, लेकिन आप कितने याद कर सकते हैं? आ, कम से कम डाटा याद करें और उनमें से जो पेपर में प्रश्न आने की संभावना ज़्यादा रहे उन डाटों डाटा के ऊपर हमें थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना है दोस्तों। तो ये बात करें थोड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट के विषय में। सबसे पहले तो हम ये देखें कि भारत में जो जनगणना है उसका आरंभ जो है कब से हुआ था। तो अठारह सौ बहत्तर के अंदर सबसे पहले ये कार्य लॉर्ड मेयो के द्वारा किया गया था। तो लॉर्ड मेयो वो व्यक्ति है जिसके काल में अठारह सौ बहत्तर के अंदर सबसे पहले जनगणना की गई थी, नंबर एक फैक्ट। तो ये पहली जनगणना है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि दशकीय जनगणना, यानी जैसे अपने पढ़ते हैं ना उन्नीस सौ एक की, उन्नीस सौ ग्यारह की, उन्नीस सौ इक्कीस की, उन्नीस सौ इकतीस की, उन्नीस सौ इकतालीस की, उन्नीस सौ इक्यासी की, ये जो जनगणना है यानी हर दस वर्ष बाद में जो जनगणना होती है उसका जो आरंभ है वो अठारह सौ इक्यासी में हुआ था। तो यहाँ पर दो फैक्ट हमारे पास में है। पहला तो ये कि भारत में सबसे पहले जनगणना कब हुई, तो अठारह सौ बहत्तर में हो गई। लेकिन ये देखिए दशकीय नहीं थी, उसके दस साल बाद में नहीं, नौ साल बाद के अंदर देखिएगा अठारह सौ इक्यासी में जो है जनगणना हुई, उसके बाद में हर दस वर्ष की जाती है। इस बार जो दो हज़ार इक्कीस में होनी थी वो कोविड के कारण अभी तक नहीं हो पाई है दोस्तों, और मे भी हो सकता है वो आगे दो हज़ार इकतीस में ही हो। तो यहाँ पर देखिएगा अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहले कब हुई, अठारह सौ बहत्तर में। दशकीय कब हुई, अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के द्वारा इसे प्रारंभ किया गया था। ये तीन फैक्ट हैं, किसने प्रारंभ किया था, लॉर्ड रिपन ने। तो बस इतनी चीज़ें हमें याद रखनी है। अब यहाँ से पूछा जाए कि राजस्थान में पहली जनगणना कब हुई, तो उन्नीस सौ एक के अंदर हुई थी दोस्तों।
क्या कहा हमने? राजस्थान में सबसे पहले जनगणना कब हुई? 1901 के अंदर। और स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। 1947 के अंदर भारत स्वतंत्र हो गया, 1950 में संविधान भी लागू हो गया, लेकिन जनगणना तो दशकीय चल रही थी। उसके बाद में साल आता है उन्नीस सौ इक्यावन का। तो सबसे पहले हुई अठारह सौ इकहत्तर में, दशकीय प्रारंभ हुई अठारह सौ इक्यासी में, स्वतंत्र भारत की पहली हुई उन्नीस सौ इक्यावन में। ये चीज़ें हमें याद रखनी है। राजस्थान में सबसे पहले कब हुई? उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ एक में। और अगर हम, हम कहें वर्तमान राजस्थान में जो हमारा राजस्थान का स्वरूप है, ये आया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। यानी उन्नीस सौ छप्पन के बाद में जनगणना कौन सी हुई? उन्नीस सौ इकसठ वाली, तभी तो होगी ना। यानी वर्तमान राजस्थान की जो लोकेशन है उसकी जनगणना सबसे पहले कब हुई है? उन्नीस सौ इकसठ में। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि राजस्थान में सबसे पहले कब हुई, तो आपका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ एक और वर्तमान राजस्थान की उन्नीस सौ इकसठ। ये चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है। दो हज़ार ग्यारह में जो हुई वो पंद्रहवीं जनगणना है, अगर हम अठारह सौ बहत्तर को पहली माने तो। और यदि हम चौदहवीं माने तो चौदहवीं दशक ये है, अगर अपने अठारह सौ इक्यासी से शुरू करें तब ये चौदहवीं हो जाएगी, और अगर हम इसे अठारह सौ बहत्तर से शुरू करें तो ये पंद्रहवीं जनगणना हो जाती है, अगर हम इसको पहली मान लें तो। इस आधार पर ये दो आंकड़े हमारे पास में बनते हैं, जैसा भी पूछा जाए परीक्षा में कर लीजिएगा। अब हम देखें कि ये जो जनगणना का विषय है, यानी जनगणना दायित्व किसका है, तो ये जो दायित्व है वो गृह मंत्रालय का है। किसका दायित्व है दोस्तों? गृह मंत्रालय का है दोस्तों। और ये जो जनगणना है ये जनगणना आयुक्त और महापंजीयन कार्यालय का दायित्व है। किसका दायित्व है? जनगणना आयुक्त और महापंजीयन कार्यालय जो है उसका दायित्व है, और ये, ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है दोस्तों। स्वतंत्रता के बाद भारत में जनगणना हेतु भारतीय जनगणना अधिनियम 1948 लागू हुआ। ध्यान दीजिएगा, जब स्वतंत्र हो गया, भारत स्वतंत्र हो गया था 1947 में, उसके बाद में 1948 के अंदर भारतीय जनगणना अधिनियम लागू किया गया था। राष्ट्रीय स्तर पर ध्यान दीजिएगा, क्या कह रहा हूं मैं, राष्ट्रीय स्तर पर यानी पूरे देश के स्तर पर जनगणना आयुक्त के लिए सहयोग के लिए जनगणना आयुक्त होता है दोस्तों, ये इसके पास में दायित्व होता है। भारत के पहले जनगणना आयुक्त की बात करें तो कौन थे? डब्ल्यू सी प्लाउडेन थे, अंग्रेज थे, ये याद रखिएगा पहले। अब हम बात करें राज्य स्तर पर जो जनगणना होती है तो उसके भारत के आयुक्त के सहयोग के लिए कौन होता है, तो जनगणना निदेशक हुआ करता है। अब देखिएगा केंद्र स्तर पर कौन हो गया? जनगणना आयुक्त, और राज्य स्तर पर कौन सा कौन हो गया? जनगणना निदेशक हो गया। और यदि आपसे पूछा जाए जिला स्तर पर उत्तरदायित्व किसके पास में होता है, यानी जनगणना अधिकारी कौन होता है, तो जिला कलेक्टर होता है दोस्तों। जैसे चुनाव उसका जिम्मा होता है, वैसे ही जनगणना भी इसी की जिम्मेदारी हुआ करती है दोस्तों।
आइएगा इन आंकड़ों के बाद में हम थोड़े से जरूरी डाटा को डिस्कस कर लेते हैं। जनगणना 2011 के जो प्रमुख डाटा है, पंद्रहवीं जनगणना है 2011 की। इसका शुभंकर क्या था? तो इसका शुभंकर था शिक्षित प्रगणिका, याद रखिएगा। राजस्थान में जनगणना निदेशक कौन है? डॉक्टर शुभ्र सिंह, ये याद रखिएगा। और पंद्रहवीं जनगणना में 2011 के अंदर थर्ड जेंडर जो है, पुरुष और स्त्री के अलावा थर्ड जेंडर जो है उसको अलग से रखा गया है, उसकी गिनती अलग की गई है। अब हम राजस्थान में जनगणना के प्रमुख फैक्ट की बात करें तो राजस्थान की जनगणना है छः पॉइंट छियासी करोड़। कितनी है दोस्तों? छः पॉइंट छियासी करोड़, यानी छः करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ सैंतीस। ये कब है? ये 2011 की बात कर रही हैं, अभी तो 2022 चल पड़ा है दोस्तों, काफ़ी बढ़ गई होगी है ना, लेकिन पेपर में तो यही आने वाला है। इस आधार पर देखिए देश में स्थान कौन सा है? आठवां स्थान है। ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो पिचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत है। शहरी की बात करें तो जो बाकी बच गई वो शहरी है चौबीस पॉइंट नौ। याद रखिएगा पिचहत्तर पॉइंट एक तो गांव में रहते हैं लोग और चौबीस पॉइंट नौ जो है वो शहरों में रहते हैं। पुरुषों की जनसंख्या इक्यावन पॉइंट छियासी है और स्त्रियों की जनसंख्या है अड़तालीस पॉइंट चौदह प्रतिशत अगर हम बात करें तो। जनघनत्व की बात करें तो 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है जनघनत्व, और इसके आधार पर 18वां स्थान आता है भारत के अंदर। तो भारत में जनघनत्व कितना है? 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। यानी जनघनत्व का मतलब हुआ एक वर्ग किलोमीटर एरिया के अंदर कितने लोग रहते हैं, यहाँ पर तो 200 लोग रहते हैं। पूरे राज्य की अगर हम बात करें, राजस्थान का जनघनत्व है तो वो इतना निकालेगा पूरे के अंदर भाग दे करके। राजस्थान की दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है? जनसंख्या वृद्धि दर रही है 21.3 प्रतिशत और इस आधार पर आठवां स्थान है, ये भी याद रखिएगा। राजस्थान के लिंगानुपात की बात करें तो 928 है। राजस्थान का लिंगानुपात कितना है दोस्तों? 928। स्थान कौन सा रह गया राजस्थान का भारत में? 21वां स्थान। शिशु लिंगानुपात यानी जीरो से छः आयु वर्ग के, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, आने वाले बच्चे, आने वाला लिंगानुपात कौन सा होगा, यही तो होना है ना। तो राजस्थान में शिशु लिंगानुपात कितना है? 888 है, काफ़ी कम है। राजस्थान की साक्षरता की बात करें तो छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत है और छब्बीसवां स्थान राजस्थान का रह जाता है। राजस्थान की पुरुष साक्षरता की बात करें तो 79.2 परसेंट है। कितनी है? 79.2 परसेंट राजस्थान की पुरुष साक्षरता है। महिला साक्षरता की बात करें तो बावन पॉइंट एक प्रतिशत है दोस्तों। कितनी है पुरुष साक्षरता? 79.2 परसेंट। महिला की बात करें तो बावन पॉइंट एक प्रतिशत है। शिशु मृत्यु दर की बात करें तो सैंतालीस है, तीसरा स्थान है भारत के अंदर। शिशु मृत्यु दर कितनी है? सैंतालीस है और मातृ मृत्यु दर है दो सौ चौवालीस, इसके आधार पर भी तीसरा स्थान आता है।
अनुसूचित जाति का प्रतिशत कितना है? 17.8% जो अनुसूचित जाति के लोग यहाँ पर है पूरी जनसंख्या में से। और अनुसूचित जनजाति की बात करें तो 13.5। इन आंकड़ों को एक बार फिर से देखिए, अनुसूचित जाति के 17.8 है एससी के, और एसटी की अगर हम बात करें तो 13.5% है। ये आपको याद रखना है अच्छे से, यहाँ से प्रश्न आता है। कार्यशील जनसंख्या की बात करें तो 43.6 ही है, बाकी काम नहीं करते भैया ना। यानी कार्यशील जनसंख्या कितनी है? 43.6% है। जितनी ये ज़्यादा होगी वही राज्य या वही देश उतना ही ज़्यादा समृद्ध होता है। राजस्थान में सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या के प्रतिशत की अगर हम बात करें तो कहाँ पर है? बांसवाड़ा में। और सर्वाधिक शहरी जनसंख्या के प्रतिशत की बात करें तो वो कहाँ पर रह गया? वो कोटा में रह गया दोस्तों। न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कहाँ है? कोटा में है। और न्यूनतम शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कहाँ है? प्रतापगढ़ में है। तो ग्रामीण सबसे ज़्यादा बांसवाड़ा और न्यूनतम ग्रामीण रह गया कोटा में। सर्वाधिक शहरी कोटा में रहते हैं, सबसे कम शहरी प्रतापगढ़ में है दोस्तों। अब यहाँ पर एक बहुत अच्छा प्रश्न बनता है, राजस्थ-, राजस्थान में राजसमंद जो जिला है उसकी जनसंख्या वृद्धि दर है 17.7, ध्यान से समझिएगा। और भारत की जनसंख्या वृद्धि दर है 17.7, यानी ये राजसमंद की जनसंख्या वृद्धि दर ऐसी वृद्धि दर है जो देश की वृद्धि दर के बराबर है। ये अच्छे से समझ लीजिएगा इस बात को। फिर हम बात करें पुरुष जनसंख्या की, अब आंकड़े देखते हैं एक एक करके। तो 51.86% है पुरुष, और यहाँ जो आपके सामने आंकड़े हैं कि यानी सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या वाले क्रमानुसार सबसे ज़्यादा जयपुर की है, फिर उसके बाद में दूसरा नंबर जोधपुर का आता है, यानी ये सबसे ज़्यादा हो गया, फिर उससे कम, फिर उसके बाद में ये और ये नागौर आता है। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, जज्जो अन्ना, जयपुर, जोधपुर, अलवर और नागौर। इसको अजमेर मत याद कर लेना इस तरह से, है ना। तो जज्जो अन्ना ये आपको जोड़ करके, क्योंकि कई बार क्रमानुसार चार चार चीज़ें पूछ लेता है, इसलिए मैं चार ही आपको बता रहा हूँ। न्यूनतम की बात करें तो जैसलमेर, प्रतापगढ़, सिरोही, बूंदी। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, जय प्रताप सिंबू, जैसलमेर, प्रतापगढ़, सिरोही और बूंदी, ये अच्छे से याद रखिएगा। महिला जनसंख्या की बात करें तो 48.14% है। सर्वाधिक महिला जनसंख्या जयपुर में है, फिर उसके बाद में जोधपुर में है, फिर अलवर में, नागौर में सेम ही है। न्यूनतम महिला जैसलमेर, प्रतापगढ़, सिरोही और बूंदी में आती है दोस्तों।
ग्रामीण जनसंख्या की बात करें पचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत ग्रामीण है और सर्वाधिक ग्रामीण जो है जयपुर में है, फिर अलवर में है, फिर नागौर में है, फिर उदयपुर में है। और इधर न्यूनतम ग्रामीण की बात करें तो जैसलमेर, कोटा, प्रतापगढ़ और सिरोही। दोस्तों ये यहाँ पर कुछ समझाया भी नहीं जा सकता, ये आंकड़े हैं, आप आराम से कॉपी में उतारिएगा और उनको अच्छे से याद करने की कोशिश कीजिएगा, तभी याद रह पाएंगे दोस्तों। शहरी जनसंख्या की बात करें चौबीस पॉइंट नौ है, सबसे ज़्यादा शहरी भी जयपुर ही है, फिर जोधपुर है, फिर कोटा है और फिर अजमेर है दोस्तों। फिर हम बात करें न्यूनतम शहरी की तो प्रतापगढ़ हो गया, फिर डूंगरपुर हो गया, जैसलमेर हो गया और बांसवाड़ा हो गया। जनसंख्या घनत्व पे आए, जैसे अभी ने स्टार्टिंग में देखा था जनसंख्या घनत्व कितना है, दो सौ व्यक्ति है प्रति वर्ग किलोमीटर पूरे राजस्थान का। सर्वाधिक जनघनत्व है जयपुर का पाँच सौ पिचानवे, फिर उसके बाद में भरतपुर का आता है, फिर दौसा का आता है, फिर अलवर का आता है नाम चार सौ अड़तीस है। इसी प्रकार से न्यूनतम सत्रह ही है जैसलमेर का, बीकानेर का अठहत्तर, फिर बाड़मेर और फिर चूरू। ये चार क्रम में आपको सबसे कम, ये बढ़ते क्रम में है ना। जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें तो सबसे ज़्यादा वृद्धि दर बाड़मेर में नंबर एक पे, नंबर दो पे जैसलमेर, नंबर तीन पे जोधपुर और नंबर चार पे बांसवाड़ा है, है ना। आप इसको इस तरह से याद कर सकते हैं, बाजे जो बांस, है ना। आप अपनी तरफ से भी कोई ट्रिक बना सकते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, है ना। और आज तो सारे डाटा ही है अपने पास में। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम गंगानगर की है, फिर झुंझुनू की है, फिर पाली की है और फिर बूंदी की है दोस्तों। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, गंजू पाबू, गंजू पाबू, बाजे जो बांस, है ना। ये ऊपर ये भी याद रखना, हम किसकी बात कर रही हैं, वृद्धि दर की बात कर रही हैं, कहीं किसी का किसी और में मत डाल दीजिएगा। लिंगानुपात की बात करें तो नौ सौ अट्ठाईस है राजस्थान का, यानी एक हज़ार पे एक हज़ार पुरुष पे स्त्रियों की संख्या कितनी है ये होता है। सर्वाधिक लिंगानुपात नौ सौ चौरानवे डूंगरपुर का है, फिर राजसमंद का है उससे कम है, फिर पाली का है, फिर प्रतापगढ़ का नाम आता है सर्वाधिक लिंगानुपात की। और इधर बढ़ते क्रम में धौलपुर में सबसे कम लिंगानुपात है, फिर जैसलमेर का नाम आता है, फिर करौली का नाम आता है और फिर भरतपुर का नाम आता है, है ना। आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं। सर्वाधिक डूरा पा प्रताप, डूरा पा प्रताप, दो चार बार इस चीज़ों को बोलेंगे ना, डूरा पा प्रताप, डूरा पा प्रताप, अपने आप याद रह जाती है दोस्तों।
फिर सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात कौन से की बात करें, आठ सौ अट्ठासी वाले, जीरो से छः वर्ष वाला, ये आंकड़ा सबसे ज़्यादा आता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी में से बनते हैं। सर्वाधिक आ गया बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, भीलवाड़ा और उदयपुर, यानी सबसे ज़्यादा, फिर उससे कम, फिर उससे कम और फिर उससे कम। ये घटते क्रम में होता है और ये बढ़ते क्रम में होता है। न्यूनतम शिक्षा शिशु लिंगानुपात झुंझुनू में है, फिर उससे ज़्यादा सीकर में है, फिर करौली में, फिर गंगानगर में आता है दोस्तों। पुरुष साक्षरता की बात करें जो कि 79.2% है, सबसे ज़्यादा पुरुष साक्षरता कोटा में है, फिर जयपुर में है, फिर झुंझुनू में है और फिर गंगानगर में है दोस्तों। और न्यूनतम की बात करें तो जालोर है, फिर जैसलमेर है, फिर सिरोही है और चौथा आता है बाड़मेर। उसके बाद में महिला साक्षरता की बात करें राजस्थान में तो बावन पॉइंट एक प्रतिशत है, सबसे ज़्यादा झुंझुनू में है, फिर कोटा में है, फिर जयपुर में है, फिर सीकर में है। न्यूनतम की बात करें तो प्रतापगढ़ है, फिर बांसवाड़ा है, फिर सिरोही है और फिर जालोर का नाम आता है। इस तरह से हम इनको लिख सकते हैं। ये आ गए हमारे, इनको अच्छे से लिखिएगा और बार बार याद करने की कोशिश कीजिएगा, और कोई इलाज भी नहीं है दोस्तों इनका। राजस्थान की साक्षरता दर की बात करें तो छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत है, सबसे ज़्यादा कोटा में, फिर जयपुर में, फिर सिरोही में, फिर झुंझुनू में। न्यूनतम बात करें तो सबसे कम जालोर में, फिर सिरोही में, फिर प्रतापगढ़ में और फिर बांसवाड़ा में। एक, दो, तीन और चार, इस तरह से आपको याद रखने हैं। तो दोस्तों इतना ही था ये टॉपिक और ज़रूरी चीज़ें हमने सारी डिस्कस कर ली हैं। बाकी तो आप इसमें कितने भी आंकड़े इकट्ठे कर सकते हैं, जो भी किताब आपके पास में उसमें खूब सारे डाटा होंगे, उनको याद करने की कोशिश कीजिएगा। सारे यहाँ पर बताना संभव नहीं होता और करने भी नहीं होते। ये जो डाटा आपको बताइए ये आपके टिप्स पे होने चाहिए और बाकी आप जितने चाहें याद कर सकते हैं। आप अपनी पुस्तक में आपको नोट्स भी दिए जाएंगे, वहाँ से भी आप याद कर पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और नए तथ्यों के साथ, कुछ और नई जानकारी के साथ। तब तक यूं ही बने रहे हमारे साथ। Thank you very much.